तो हम इसमें फेसेस ऑफ माइटोसिस के दौरान जितने भी चेंजेस होते हैं cell division में, जितनी भी फेसेस आएंगी इसमें, तो हम उसको पढ़ेंगे। सबसे पहले प्रोफेज होगी, सेकंड मेटाफेज होगी, थर्ड एनाफेज होगी एंड फोर्थ टीलोफेज होगी। इसको अगर आप, अ, याद करने का सबसे इसका अच्छा तरीका है, कौन सी फेज पहले आएगी, कौन सी सेकंड, कौन सी थर्ड एंड कौन सी फोर्थ में। तो इसके जो इनिशियल वर्ड्स हैं पी एम ए टी, इसको हम क्या कर लेंगे, रट लेंगे P M A T. P for prophase, M for metaphase, A for anaphase and T for telophase. तो सबसे पहले इंटरफेस के दौरान जो हमारे, अ, चेंजेस हुए हैं तो हम उसके, अ, लेके चलेंगे प्लांट सेल और एनिमल सेल को, दोनों को साथ लेके चलते हैं। आइए उसके डायग्राम को नज़र डालते हैं कि ये जो मैं इधर, अ, मैंने लेफ्ट साइड में जो किया है ये सारे एनिमल सेल्स हैं और जो राइट साइड में है ये है प्लांट सेल। तो मेजर डिफरेंस क्या है इन सेल्स में वो हम देखते हैं। मैंने यहाँ पे डायग्राम बनाया हुआ है। जो ये इंटरफेस पहले हमने बताई थी वो लिखा हुआ है, उससे कंफ्यूज मत होइए। एक ये सेल है, ये एनिमल सेल है, दैट इज प्लांट सेल। तो इसमें है क्या क्या चीज़ें एक सेल के अंदर, एक एनिमल सेल के अंदर क्या क्या होगा। सबसे पहले इसकी आउटर जो, अ, कवरिंग है it is called cell membrane and एक न्यूक्लियस है, अंदर इसके एक, अ, न्यूक्लियस है और इसके न्यूक्लियोलस है, क्रोमेटिन थ्रेड है और जो जिसके अंदर ये सिक्योर है, क्या न्यूक्लियस, जिसके अंदर ये सिक्योर रहता है न्यूक्लियस सेल के, it is called the cytoplasm. क्या कहलाया जाएगा ये, इट इज कॉल्ड साइटोप्लाज्म। इसी तरीके से प्लांट सेल में, प्लांट सेल में क्या है हमारा, कि ये जो हमारी सेल वॉल है, सेल वॉल ये हमारी सेलुलोज की बनी होती है। केवल प्लांट सेल में ये सेल वॉल हमारी सेलुलोज की बनी होगी। और इसी तरीके से जैसे क्रोमेटिन थ्रेड था, वो क्रोमेटिन थ्रेड इस न्यूक्लियस के अंदर मौजूद है, न्यूक्लियोलस ये अंदर मौजूद है, न्यूक्लियस ये रहा। और इसी तरीके से यहाँ पे, अ, क्या है, क्रोम, अ, क्रोमोसोम का जो मटेरियल है वो यहाँ पड़ा हुआ है। यहाँ पर एनिमल सेल में भी क्रोमोसोम का मटेरियल पड़ा है, but asters are there in animal cell, only in animal cell aster are there. ये जो आपकी रेज दिख रही है it is called the aster, but in the plant cell there are no asters there. Okay, देखते हैं हम यहाँ पर ये, ये हमारा इंटरफेस है। इंटरफेसेस में क्या-क्या चेंज हो रहे हैं वो आपको मैंने डायग्राम से बता ही दिया है। सारे जो भी पार्ट्स हैं उन सबको मैंने लिखवा दिया है, आप भी इसको नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। और इसके बाद हमारी इंटरफेस के बाद हमारी जो फेज शुरू होगी वो होगी, अ, प्रोफेज। और प्रोफेज में भी हमारी दो फेज होती हैं, एक तो अर्ली प्रोफेज होती है और एक होती है लेटर प्रोफेज। इस दौरान सबसे लंबी जो हमारी cell division की फेज है वो यही प्रोफेज है।
तो प्रोफेस में, अर्ली प्रोफेस में क्या-क्या होता है, ये हमारा जो सेंट्री, सेंट्रोसोम है, कंटेनिंग सेंट्रोसोम कंटेनिंग सेंट्रियोल, ये जो सेंट्रोसोम है ये हमारा डिवाइड हो जाता है दो पार्ट। अब ये आपको दो दिख रहे हैं ना ये सेंट्रियोल, तो इसमें ये दोनों डिवाइड हो जाते हैं और कहाँ, अपोजिट पोल की तरफ, एक इधर और एक इधर, एक ईस्ट में और एक वेस्ट में, ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, लेकिन जो जनरली आपकी बुक्स में वगैरह में है तो वो है ऐसे है, या अपोजिट पोल की तरफ खींचने शुरू हो जाते हैं विद आस्टर्स। तो आस्टर ये जो देख रहे हैं आप, ये दोनों डिवाइड हो गए, अभी तक डिवीजन नहीं हुआ है यहाँ पर। इसके बाद ये क्या हो गया, सेंट्रोसोम डिवाइड हो गया दो सेंट्रियोल्स में। तो ये सेंट्रियोल्स कहाँ पहुँच जाएँगे, हमारे अपोजिट साइड में। ओके, अपोजिट साइड में जब ये पहुँच जाएँगे, इसके बाद क्या होगा, जो हमारी, आ, ये सेल वॉल है, सेल वॉल भी हमारी डिसअपियर होनी शुरू हो जाएगी। तो हमारा जो साइटोप्लाज्म है वो भी, आ, डिवाइड होगा आगे चल के, लेकिन अभी जो होंगे जो मेन चेंजेस है वो यही है कि हमारा जो सेंट्रोसोम है वो डिवाइड हो रहा है और जो सेंट्रियोल्स हैं वो हमारे अपोजिट साइड में आ रहे हैं प्रोफेस की अर्ली फेज में। अब इसके बाद जो ये हमारा क्रोमेटिन थ्रेड है ये अभी तक इंटरफेस में काफ़ी हमें विजिबल है, और इसके बाद जो प्रोफेस आएगी उसमें ये सब चीज़ क्या होगी कि जो हमारे क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम मटेरियल है, ये क्रोमेटिन थ्रेड, ये क्रोमोसोम मटेरियल है। तो इस डीएनए का सिंथेसिस मैंने बताया था, अब यही इसी फेज में हमारा डीएनए सिंथेसिस स्टार्ट हो गया है। अब ये जो क्रोमोसोम होंगे वो क्या होगा, क्रोमोसोम क्या होता है, एक पेयर, एक ऊपर और एक नीचे, ऊपर सेंट्रोमेयर से जुड़ा होता है। अब ये जो हमारा क्रोमोसोम है वो क्या होंगे कि वो थिक होने शुरू हो जाएँगे और पेयरिंग कर लेंगे, डुप्लीकेट हो जाएँगे, डबल नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो जाएँगे जो कि हमारे सेंट्रोमेयर से जुड़ने लगेंगे। तो इस तरीके से हमारे ये जो मटेरियल है वो हमारे क्या बन जाएगा, क्रोमोसोम बन जाएँगे, क्रोमेटिड्स, और वो सेंट्रोमेयर से जुड़ने शुरू हो जाएँगे। किसमें, एनिमल सेल में। तो इस फेज में इंटरफेस से अर्ली प्रोफेस तक आते आते कितने चेंजेस हो गए, ये न्यू, ये जो न्यूक्लियोलस है ये डिसअपियर हो गया, ये जो हमारा सेंट्रोसोम है डिवाइड हो गया, और ये सेंट्रियोल इधर आ गए अपोजिट, अपोजिट साइड में, ठीक है। और हमारा जो क्रोमेटिन थ्रेड है उसमें हमारे जो क्रोमोसोम है वो डुप्लीकेट हो गए, डबल पेयर हो गए और वो सेंट्रोमेयर से जुड़ गए। अब इसके बाद और भी जो चेंजेस होते हैं उनको देखते हैं। चिल्ड्रन, तो हमने देखा कि हमारे प्रोफेज की अर्ली स्टेज में क्या क्या चेंज हो रहे हैं, काफ़ी सारे चेंज हो चुके हैं इसमें। और ये जो आपके अस्टर हैं या अपोजिट पोल्स पे आ रहे हैं, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो भी डिसअपियर हो रही है, ये लेटर स्टेज पे जाकर हो रही है, लेटर स्टेज ऑफ प्रोफेज पे ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ये ऑल्सो इट ऑल्सो डिसअपियर। और ये जो स्पाइंडल फाइबर है ये स्पाइंडल फाइबर बनने शुरू हो गए हैं, न्यूक्लियस, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन खत्म हो गई और स्पाइंडल फाइबर बन गए। और स्पाइंडल फाइबर बनने के बाद ये जो क्रोमोसोम है वो अपोजिट साइड में, देखिए आप अपोजिट, ध्यान से देखिए, अपोजिट साइड में अपोजिट पोल्स की तरफ खींचने शुरू हो जाते हैं with the help of this spindle fibre. और एक बात का ध्यान रखिए कि एनिमल सेल में आस्टरेस बनेंगी और जो प्लांट सेल होगी उसमें आस्टरेस नहीं होगी। और ये स्पाइंडल फाइबर जो है वो एनिमल सेल में भी है और प्लांट सेल में भी है। प्लांट सेल में ये जो स्पाइंडल फाइबर है आप देख रहे हैं अच्छे से कि ये जो स्पाइंडल फाइबर बन रहे हैं प्लांट सेल में, तो ये किससे बनेंगे? क्रोमेटिक स्ट्रैंड से, क्रोमेटिक स्ट्रैंड से ये हमारे स्पाइंडल फाइबर आर फॉर्म। जो स्पाइंडल फाइबर बन रहे हैं एनिमल सेल में, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यहाँ भी डिसअपियर हो गई लेटर प्रोफेज में और प्लांट सेल में भी डिसअपियर हो गई। प्लांट सेल में जो ये स्पाइंडल फाइबर बन रहे हैं ये किससे बन रहे हैं? साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड से। ओके, अब जो नेक्स्ट स्टेज होगी वो क्या होगी? मेटाफेज। तो अब हम देखेंगे ये मेटाफेज जो एनिमल सेल्स में और प्लांट सेल्स में दोनों में। तो अब क्या होगा इस फेस में? इस फेस में ये जो हमारे, अ, क्रोमोसोम्स हैं ये सबसे पहले तो ये स्पाइंडल जो फाइबर्स हैं उनसे एक एक क्रोमोसोम, जितने भी क्रोमोसोम हैं वो अटैच हो जाएंगे, चाहे वो एनिमल सेल हो चाहे वो प्लांट सेल हो। और उसके बाद में क्या होगा कि ये जो पोल्स की तरफ से खिंचते खिंचते एक बीच में इक्वेटर पे आने शुरू हो जाएंगे। देखिए आप, ये पोल्स की तरफ से और इक्वेटर पे एक लाइन में आने शुरू हो गए हैं। ओके, अब ये ज़्यादा बड़ी स्टेज नहीं है मेटाफेज। मेनली जो चीज़ें होती हैं ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें होती हैं। एक तो सेंट्रोमेयर जो है क्रोमोसोम का, उससे क्रोमोसोम जो है वो स्पाइंडल फाइबर से अटैच हो जाएगा और जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं वो इक्वेटर पे आने शुरू हो जाएंगे, पोल्स के कंपेरिजन एक लाइन अप हो जाने शुरू हो जाते हैं। ओके चिल्ड्रन, अब हम बिल्कुल लास्ट स्टेज पे आ गए हैं cell division की, और इसी टीलोफेज, इट इज कॉल्ड टीलोफेज, और यही साइटोकाइनेसिस इसमें स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। साइटोकाइनेसिस मतलब कि इसमें डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म स्टार्ट हो जाएगा। अब इसका क्या होगा, इसमें क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं वो हम देखते हैं। जैसे two pair of chromosome reached opposite Reach to opposite pole. तो जो हमारे क्रोमोसोम हैं वो क्रोमेटिड्स में आ जाएंगे, सिस्टर क्रोमेटिड्स में बने थे। अब सिस्टर क्रोमेटिड्स भी क्या होगी कि वो डिसअपियर होनी शुरू हो जाएगी और क्रोमेटिन फाइबर में अल्टीमेटली फिर से वो क्रोमेटिन फाइबर में, देख लीजिए ये न्यूक्लियोलाई है और क्रोमेटिन फाइबर, क्रोमेटिन फाइबर्स क्या है, वही जैसे क्रोमेटिड्स बने थे, जैसे क्रोमोसोम बने थे। अब क्या होगा, अब उल्टा होना शुरू हो जाएगा कि क्रोमोसोम से क्रोमेटिड्स बने, क्रोमेटिड्स से फिर वो क्या होगा, क्रोमेटिड फाइबर्स बन जाएंगे, क्रोमेटिन फाइबर्स, और न्यूक्लियोलाई अपीयर हो जाएगा, न्यूक्लियस अपीयर हो जाएगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अपीयर हो जाएगी, और ये फरो जो है वो अल्टीमेटली डिवाइड हो जाएगा टू डॉटर सेल्स में। ये mother cell, it is daughter cells, और सभी चीज़ें इस पर जितनी मदर सेल्स में है उतनी ही इसमें आ जाएंगी। इसी तरीके से प्लांट सेल में क्या होगा कि सेल प्लेट, ये सेल प्लेट देखिए एनिमल सेल में हमारा ये ऊपर नीचे से फरो से डिवीज़न स्टार्ट हुआ है, और जबकि प्लांट सेल में क्या होगा कि प्लांट सेल में मिडिल के जो ये सेल प्लेट है यहाँ से हमारा डिवीज़न स्टार्ट होगा। डिवीज़न मतलब कि मदर सेल से डॉटर सेल जो डिवाइड होंगी वो सेल प्लेट से बीच में से डिवाइड होंगी, और इसी तरीके से इसमें भी चेंजेस होंगे। Chromatids turn to chromatin fibre और न्यूक्लियो, न्यूक्लियस बन जाएगा, न्यूक्लियोलाई बन जाएगा, सेल मेम्ब्रेन आ जाएगी, यही सेल प्लेट जो होगी वो डिवाइड हो जाएगी सेंटर से, और फिर दो डॉटर सेल्स बन जाएंगी। ये साइटोकाइनेसिस क्यों कहला रहा है, क्योंकि यहाँ पे साइटोप्लाज्म का डिवीजन हो रहा है। मैंने आपको पहले ही बताया था दो तरीके के डिवीजन है, karyokinesis and cytokinesis. Okay yes children, अब हम नेक्स्ट जो second kind of cell division है वो देखते हैं। It is called the meiosis. और आपको मालूम है ये कहाँ पर होता है, ये होता है गैमीट्स में। गैमीट्स और सेक्स सेल कह लीजिए इसे, और सेक्स सेल में testis and ovary, as well as in plants में, प्लांट में कैसे होता है ये, एंथर एंड ओवरी। तो एंथर से पॉलन ग्रेन एंड ओवरी से ओव्यूल्स। ओके, तो और इसका जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है मियोसिस का वो ये है कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, जो सेक्स सेल में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं वो टोटली क्या हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं आगे चल के। तो आगे जैसे, अ, समझ लीजिए मदर, अ, सेल जो है उसमें जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम, अ, जैसे टू है या फोर है, तो आगे चल के डॉटर में कितने हो जाएंगे, टू बचेंगे, हाफ, जस्ट हाफ हो जाएंगे। तो इसको हैप्लॉइड भी कहते हैं।
और डिप्लॉयड हमारा जो हमने माइटोसिस पढ़ा वो डिप्लॉयड, मियोसिस हैप्लॉयड। और इसी तरीके से नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो होंगे वो हमारे एक्सप्रेस किस तरीके से होंगे, एन में। डिप्लॉयड होता है टू एन से, हैप्लॉयड होता है सिंगल एन से। ओके, तो जिस तर, इसी तरीके से क्या होगा कि जो मदर सेल होगी, जैसे मदर सेल में टू एन है तो हम उसको क्या लिखेंगे, जब हाफ हो जाएँगे एन बाई एन। ये मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ। यस चिल्ड्रन, देखिए ये मियोसिस में एक डिप्लॉयड मदर सेल जो होगी वो चार हमारी फोर हैप्लॉयड सेल को प्रोड्यूस करेगी। जो चार डॉटर सेल बनेंगी एक डिप्लॉयड मदर सेल से, वो चार haploid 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 daughter cells हमको देंगे। It is called the meiosis. Kind of meiosis इसमें दो काइंड हैं, हमारा मियोसिस वन है एक और एक है मियोसिस टू। तो मियोसिस वन को हम रिडक्शन भी बोलते हैं। It is also called the reduction. Why it is called the reduction? Because the number of chromosome reduced to half in the meiosis 1 and meiosis 2. Meiosis 2 में it is also called the mitotic meiosis, क्योंकि इसमें माइटोसिस माइटोटिक भी हो रहा है, मियोसिस भी हो रहा है, दोनों प्रोसेस आर हेल्ड और दोनों फेस डिवीजन की हो रही हैं, इसलिए हम इसको माइटोटिक मियोसिस भी कहते हैं। इसमें number of chromosome remains the same. हमने देखा नंबर ऑफ क्रोमोसोम अभी जो हमने पहली फेज देखा था ये मियोसिस है, इससे पहले माइटोटिक में देखा था number of chromosomes will remain the same. इसी तरीके से है ये मियोसिस, लेकिन इसको हमने नाम दिया है माइटोटिक मियोसिस। क्यों नाम दिया है? क्योंकि इसमें दोनों तरह के फेस हो रहे हैं, फेस वन और इसमें कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस भी हो रहा है, तो और इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स भी सेम रह रहे हैं जो कि हमने पहले वाले डिवीजन में पढ़ा। इसी तरीके से जो पहला वाला है हमारा रिडक्शन है, दूसरा वाला है हमारा मियोसिस टू माइटोटिक मियोसिस, ये इंपॉर्टेंट है। और रिडक्शन में क्या हो रहा है, number of chromosome just remains to और रिड्यूस टू हाफ। देखिए मियोटिक माइटोसिस में हमारे पास दो और जो इसके टेक्निकल वर्ड्स हैं वो आए हैं, वो देखते हैं क्या क्या है। एक है साइनेप्सिस, दूसरा है क्रॉसिंग ओवर। साइनेप्सिस क्या है? It is called two homologous chromosome. Homologous means same chromosome, one from father and one from mother. एक कहाँ से आएगा? फादर से, और एक मदर से। ये दोनों मिलकर जब एक पेयर बनाएँगे, pairing of this is called the synapsis. क्या कहलाएगा? एक क्रोमोसोम फादर से, एक क्रोमोसोम मदर से, तो इसको हम साइनेप्सिस बोलेंगे। ओके, मैंने इस फिगर में ये आपको बिल्कुल क्लियरली दिखाया हुआ है। ये टू सिस्टर नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं, ये दोनों आपस में मिलेंगे, एक फादर से है एक मदर से, इसका एक पेयर और इसका एक पेयर, दोनों मिलकर एक हमारा क्रोमोसोम या पेयरिंग करेंगे। It is called the synapsis. और as well as crossing over क्या है, ये टू नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, जो non sister chromatids of a chromosome, एक क्रोमोसोम में जो दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं वो क्रॉस ओवर करेंगे, क्रॉस ओवर करेंगे एक दूसरे पे, each over for exchange of genetic material. और जो जेनेटिक मटेरियल है, जो जेनेटिक मटेरियल है उसको क्या करेंगे, एक एक्सचेंज करेंगे क्रॉसिंग ओवर करके, लाइक दिस। इसको हम चेस्मेटा कहेंगे, चेस्मेटा, इट इज ए, ये आपको एक नंबर में पूछा जा सकता है और आएगा ये ब्रीफ में, या ये कह दे कि क्रॉसिंग ओवर को हम क्या बोलते हैं, तो आप इसको चेस्मेटा कहेंगे। ओके, तो ये दो टेक्निकल और जो उसमें दिया हुआ है आपकी बुक में वो आया है, तो मैंने कहा इसको भी बता दूं। इस डायग्राम को आप अच्छे से समझ लीजिए, ये आपके लगता है समझ में तो आ गया होगा। इसमें से एक पेयर, इसमें से एक पेयर निकाल लिया तो हमने एक, अ, पूरा पेयर बन जाएगा, एक क्रोमेटिड इधर एक क्रोमेटिड इधर, तो एक पेयर बन जाएगा। तो ये एक आएगा फादर से, एक फादर से आया, एक मदर से आया और पेयरिंग हो गई। इसी तरीके से क्रॉसिंग ओवर में क्या होगा कि ये एक पेयर, ये दोनों आपस में क्रॉसिंग ओवर करेंगे, so that the exchange of genetic material. Okay, that's all. ये आपका चैप्टर, अ, cell division यहीं पे ख़त्म होता है। Children, thank you for watching my video, and इसी तरीके से आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड मैं आगे भी वीडियो डालती रहूँगी। प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और मुझे एक मोटिवेशन दीजिए। आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा प्रीसियस हैं। प्लीज़ कमेंट्स करके बताइए कि आपको और किस सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो चाहिए। Okay, thank you.